Hello friends, welcome back to my channel. सबसे पहले मैं आप सबको दिवाली की बहुत सारी शुभकामनाएँ देना चाहती हूँ और साथ में आई होप कि आप सबने खूब ज़्यादा मस्ती किया होगा, खूब सारी मिठाइयाँ खाई होंगी और साथ में बहुत सारे पटाखे भी फोड़े होंगे। तो अब चलते हैं हम गार्डन की ओर और, आज के इस टॉपिक में मैं आपसे बात करने वाली हूँ sleeping hibiscus के बारे में, जिसे बंद मंदार भी कहा जाता है क्योंकि ये कभी खुलता नहीं है और इसी तरीके से ये खिले हुए रहते हैं और ये जो बीच के स्टेम है इसके पोलन ग्रेन्स दिखाई देने लग जाते हैं, तो ये इसके लास्ट रहते हैं फ्रेंड्स, मींस इससे ज़्यादा और ये नहीं खिल सकते। और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट होते हैं और आप इसे कटिंग से बहुत ज़्यादा ईज़िली ग्रो कर सकते हैं। मेनली रेनी सीज़न या फिर फरवरी मार्च के टाइम पर भी आप इसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। और कटिंग थोड़ी सी सेमी सेमी हार्डवुड होना चाहिए। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये पुराना कटिंग है, तो इस टाइप के स्टेम अगर आप लेते हैं तो ये डेफिनेटली ग्रो कर जाएगा। और यहाँ पे ये जो पुराने स्टेम्स हैं फ्रेंड्स, इन ऐसी कटिंग्स आपको लेना है। ऐसी कटिंग्स अगर आप चूज़ करते हैं तो आपका रिज़ल्ट 10 से 15 दिन में आपको दिखने लग जाएगा। और इसमें काफ़ी सारी कलियाँ नज़र आती हैं, बहुत सारी कलियाँ निकल कर आते हैं ढेरों मात्रा में। और इसमें ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। और अगर आपके पास कोई भी फर्टिलाइज़र अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें काउ डंग कंपोस्ट दे सकते हैं या फिर लिक्विड फर्टिलाइज़र जो हम होममेड बनाते हैं वो भी दे सकते हैं, जैसे बनाना पील फर्टिलाइज़र हो गया या टी कंपोस्ट फर्टिलाइज़र हो गया। इन सबसे भी आप इसमें आ, काम चला सकते हैं और काफ़ी सारे फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे प्लांट में बहुत सारे फ्लावरिंग हुए हैं और ये विंटर सीज़न में सबसे ज़्यादा खिलते हैं और साल भर खिलने वाले प्लांट है। ये परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन विंटर में काफ़ी ज़्यादा इसकी फ्लावरिंग की मात्रा बढ़ जाती है। और और सबसे ज़्यादा ये बारिश से खिलना स्टार्ट होते हैं और लगभग जून जुलाई तक पूरे खिलते ही रहते हैं। लेकिन गर्मियों में इसकी जो फ्लावरिंग की क्वांटिटी होती है वो बहुत कम हो जाती है क्योंकि ज़्यादा हार्श टेम्परेचर इनको पसंद नहीं है, तो उस टाइम पर ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं करते हैं, मगर करते हैं। तो इसमें भी आप कलियां देख रहे हैं, फ्लावरिंग भी देख रहे हैं। बहुत अच्छा ये फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड। और इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया था और बहुत ईज़िली ये ग्रो भी हो गए थे। और ये लगभग दो से ढाई साल पुराना मेरा प्लांट है और इसी तरीके से ये फ्लावरिंग करते रहते हैं। बस आपको ये करना है कि जब जब ये पूरे फ्लावर खिल के ख़त्म हो जाते हैं तब आपको नीचे से थोड़ा प्रून कर देना है। उसके बाद फिर से ये बुशी हो जाएंगे और काफ़ी सारे फ्लावरिंग करेंगे, कलियां बनते रहेंगे। तो इसमें कोई ज़्यादा पेस्ट वगैरह का भी अटैक नहीं होता है थोड़ा थोड़ा मिलीबग का अटैक होता है। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं मिलीबग का अटैक हुआ है तो इसमें आप वाटरिंग जब करते हैं, उस टाइम आप फोर्स में इस पे पानी दे देंगे तो फिर ये सारे मिलीबग्स हट जाएँगे क्योंकि जब कम डिज़ीज़ अटैक करते हैं प्लांट्स पर तो उसमें ज़्यादा फंजीसाइड्स और केमिकल्स का यूज़ नहीं करना चाहिए थोड़ी थोड़ी चीज़ों में। ये सब जो है हाथ से या फिर जो वाटर से है वो आसानी से चले जाएँगे। तो ये मिलीबग्स जो रहते हैं वो परमानेंट नहीं रहते हैं, लेकिन हाँ जब लगते हैं तो उन्हें समय पर हटाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो धीरे धीरे ये प्लांट में फैलते जाएँगे, तब मुश्किल हो जाता है संभालना। तो जब कम रहते हैं तभी आपको इसे ध्यान में रखकर हटा देना है और इसमें वाटरिंग आपको एनी टाइम नहीं करना है। जब आपके जो सॉइल का पॉटिंग मिक्स है, अगर वो ड्राई होने लग जाए तभी आपको वाटरिंग करना है, अदरवाइज़ आपको वाटरिंग को बिल्कुल स्किप करना है। और गर्मियों में तो आपको डेली वाटरिंग करना मस्ट है। और साथ में जो भी इसके फ्लावर्स रहते हैं वो पाँच से छः दिन प्लांट्स में मिनिमम रहते ही हैं। और अगर बाई चांस पाँच छः दिनों के अंदर अगर आपने सॉइल में बिल्कुल भी पानी नहीं दिया है, सूख गए, सूख गया है आपका जो सॉइल है, तब फ्रेंड्स पाँच छः दिन से ज़्यादा ये फ्लावर नहीं टिक पाते हैं और झड़ के गिर जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सॉइल में जो है एक फूल झड़ के गिर गया है और ये लगभग छः सात दिनों का है। छः सात दिन तक ये फूल लगे हुए थे प्लांट में, उसके बाद ही ये झड़कर गिर गए हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये जिसको फ्लावर्स रहते हैं ये भी बहुत दिनों तक का प्लांट में बने रहते हैं। बहुत अच्छे ये फ्लावरिंग प्लांट्स हैं और ये भी hibiscus की कैटेगरी में आते हैं, मगर ये hibiscus से काफ़ी अलग हैं और इसकी वैरायटी भी बहुत अच्छी है और ये भी काफ़ी कलर के आते हैं मगर यहाँ पर अवेलेबल नहीं है और लाइट पिंक और वाइट शेड में भी आते हैं। मैक्सिमम ये वेस्ट बंगाल में ज़्यादा पाया जाता है। तो और जैसे कि हम छत्तीसगढ़ में रहते हैं तो यहाँ पर इसकी जो ज़्यादा वैरायटी है वो अवेलेबल नहीं है और ज़्यादा से ज़्यादा रेड कलर ही हमको हर जगह अवेलेबल रहता है, तो इसी को ही लेना पड़ता है। और इसकी जो प्राइस है फ्रेंड्स वो फिफ्टी रुपीज़ कॉस्ट पे है और बहुत ही ईज़िली ये किसी भी नर्सरी में मिल जाएँगे और विंटर में तो सबसे ज़्यादा ये मिलेंगे किसी भी नर्सरी में। तो आप जाकर चेकआउट ज़रूर कीजिए और इसमें अगर आपको नर्सरी में ये दिख जाते हैं तो आप ज़रूर इसे लाकर ग्रो कीजिए। काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाले प्लांट है और बहुत दिनों तक प्लांट पर बने रहने वाले फ्लावर्स हैं ये। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो आप मुझे कमेंट में जाकर ज़रूर बताइएगा। तो फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.